StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
बार बार आती है मुझको मधुर याद बचपन तेरी, गया ले गया तू जीवन की सबसे मस्त खुशी मेरी। चिंता रहित खेलना खाना, वह फिरना निर्भय स्वच्छंद, कैसे भूला जा सकता है बचपन का अतुलित आनंद। ये मेरे बचपन की एक बहुत पुरानी याद है, बहुत प्यारी कविता है जो मुझे बहुत पसंद है। ये कविता सुभद्रा कुमारी चौहान ने लिखी थी और ये कविता आज प्रासंगिक है, आज रेलेवेंट है। क्यों रेलेवेंट है? क्योंकि आज मैं हूं या आप हो, हम सब के जीवन का जो सबसे गोल्डन पीरियड कहें वो हमारा बचपन होता है। बचपन में हमें किसी चीज़ का टेंशन नहीं होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप आईएएस की तैयारी कर रहे हो, आजकल बहुत टेंशन होता है, लेकिन बचपन एक ऐसा फेज होता है हर आदमी के लाइफ में जिसमें कोई टेंशन नहीं होता है। चिंता रहित खेलना खाना, मतलब कोई टेंशन नहीं है, सब खेल रहे खा ले। और बचपन में सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या था? खिलौने। हम सबको खिलौने पसंद थे और खिलौने हमारे जीवन का एक बहुत अहम हिस्सा है। खिलौनों से ना ही सिर्फ सबने, मैंने, आपने, सबने खेला है, लेकिन खिलौनों के जरिए हमने अपनी फिजिकल स्किल्स को बढ़ाया है। खिलौने हमें फिजिकली हेल्प करते हैं समझने में एज छोटे बच्चे की तरह, हमें हमारी मेंटल कैपेसिटी को बढ़ाने में भी, मानसिक ताकत को भी बढ़ाने में वो कामदर होते हैं। हमारी इमोशनल स्ट्रेंथ भी बढ़ाते हैं। खिलौना ले लिया तो रो रहे बच्चे, तो वो सीखते हैं कि चलो कोई चीज चली गई तो उससे कोई टेंशन नहीं है। और हमें जुड़ाव भी होता है खिलौनों से। लेकिन खिलौने सिर्फ सेंटिमेंटली इंपॉर्टेंट नहीं है, सिम खिलौने एक बहुत इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी भी है जो किसी भी अर्थव्यवस्था में होती है। सब अर्थव्यवस्था में एक इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी होती है जो खिलौने प्रोवाइड करते हैं। तो खिलौने के क्षेत्र आर्थिक रूप से इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज कैसे प्रोवाइड कर रहा है और कैसे भारत इकोनॉमिक क्षेत्र में टॉय सेक्टर में एक लीडर बन रहा है, इसके बारे में हम बात करेंगे आज, क्योंकि ये समझना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट, सेंटिमेंटल वैल्यू के अलावा इकोनॉमिक वैल्यू है इसकी। सो, बार बार आती है मुझको मधुर याद बचपन तेरी, गया ले गया तू जीवन की सबसे मस्त खुशी मेरी।
अब how India is becoming the world leader in toys, ये हमारा टॉपिक है, इसको आज हम समझेंगे। लेकिन इसके पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि आप मुझे सोशल मीडिया पे, टेलीग्राम पे, इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे हर जगह फॉलो कर सकते हैं, ये रहे लिंक। इसके अलावा आपको जो इंपॉर्टेंट चीज मुझे समझानी है कि हमारा foundation Batch 4, ये इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है बहुत ज्यादा, foundation Batch 4, जिसमें हम आप लोगों को बिल्कुल बेसिक से, बिल्कुल जीरो लेवल से पढ़ाएंगे यूपीएससी का सिलेबस, दोनों Prelims और Mains का। ये 22 अगस्त से चालू हो रहा है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। 8 बजे से इसकी क्लासेस होंगी 22 अगस्त से। पहला जो पार्ट पढ़ाया जाएगा वो आपको पॉलिटी पढ़ाया जाएगा, ठीक है। तो इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसका कोर्स का दाम है 20,499। अगर आपको 20,499 नहीं देना है तो आप यूज कर सकते हैं कोड KP LIVE, और इस कोड के इस्तेमाल करने के बाद आपको ये कोर्स 17,499 का मिल जाएगा। Prelims कम Mains, ऐसा नहीं है कि इसमें सेग्रीगेटेड पढ़ाई कराई जाएगी, आपको Prelims के लिए भी पढ़ाया जाएगा और आपको Mains के लिए भी पढ़ाया जाएगा। तो ये चीज है। और उसमें आपको क्या-क्या दिया जाएगा, आपको लाइव क्लास होगी, जो टीचर आपको लाइव पढ़ाएगा, जैसे मैं भी पढ़ा रहा हूं, ये रिकॉर्डेड होगा लेकिन आपको लाइव दिया जाएगा। नोट्स दिए जाएंगे आपको, आंसर राइटिंग कराई जाएगी। आंसर राइटिंग इस exam का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, बिना आंसर लिखे आप ये exam क्वालिफाई नहीं कर सकते, तो Mains आंसर राइटिंग भी कराई जाएगी आपको। इसके अलावा वीकली रिवीजन टेस्ट होंगे, ज्ञानवाणी सेशन होगा, आपको एक मेंटर दिया जाएगा जो आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेगा, एमसीक्यू बेस्ड लर्निंग होगी, Prelims में आपको बहुत हेल्प करेगा, डेली Current Affairs classes होंगी, Prelims Test Series होगी और success in prelims programme crash course की तरह, ताकि आप अपना स्कोर बूस्ट कर पाए, उसके लिए भी आपको हेल्प करी जाएगी। तो अगर आप इस कोर्स को 20,499 में नहीं खरीदना चाहते हैं तो आप यूज कर सकते हैं कोड KP LIVE और आपको ये 17,499 में मिल जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं। टॉयज, मैंने जैसे बताया बचपन में हमारे जीवन का एक बहुत अहम अंग होता है, लेकिन वो एक इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज भी प्रोवाइड कर रहा है ना। अगर मैं इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी की बात करूं तो हमारे प्रधानमंत्री ने 2020 में एक मन की बात में बोला था कि खिलौनों का क्षेत्र, टॉय सेक्टर, एक इंपॉर्टेंट इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी दे रहा है भारत को, जिसमें भारत को पूरे एफर्ट लगाने चाहिए, पूरा प्रयास करना चाहिए अपना इंटरनेशनल फुटप्रिंट बनाने के लिए। ऐसा क्यों कहा उन्होंने? क्योंकि भारत एक बहुत ही युवा देश है। हमारे पास युवा है जो काम करके भारत के आर्थिक विकास में योगदान कर सकता है। और भारत में आर्थिक विकास के लिए उत्पादन का क्षेत्र एक बहुत इंपॉर्टेंट क्षेत्र है और उस उत्पादन के क्षेत्र में टॉय मैन्युफैक्चरिंग, खिलौना उत्पादन भी एक इंपॉर्टेंट क्षेत्र है। अब उन्होंने ये क्यों कहा, इसको समझना हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के समय अगर हम दुनिया के टॉय सेक्टर की वैल्यूएशन देखें, सो इंटरनेशनल टॉय सेक्टर की जो वैल्यूएशन वो है सात ट्रिलियन डॉलर। इतना बड़ा हमारा खिलौने का क्षेत्र की आर्थिक वैल्यू है। और इंडिया कितना इसमें है? इस सात ट्रिलियन में इंडिया का कंट्रीब्यूशन सिर्फ और सिर्फ 0.5% है। तो यहां हमारे पास एक अपॉर्चुनिटी है कि नहीं, मौका है कि नहीं कि हम इस क्षेत्र में वर्ल्ड लीडर बन पाए, क्योंकि दुनिया में खिलौनों की जरूरत तो हर जगह होती है। भारत के पास एक तो खुद का डेमोग्राफी है, जनसंख्या है जिसको डिमांड होगी। आज वो डिमांड हम इंपोर्ट से मीट कर रहे हैं, आयात से मीट कर रहे हैं, लेकिन अगर हमें आत्मनिर्भर बनना है तो हमें हर क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनना पड़ेगा, चाहे वो खिलौने का क्षेत्र हो, चाहे वो किसी भी मशीनों का क्षेत्र हो, किसी भी क्षेत्र में। तो अगर आपको मैं एक डेटा दूं, वो ये है कि आज हम तीन चौथाई हमारे खिलौनों की मांग, किसी भी तरीके के खिलौनों की मांग हम आयात और खास तौर से चाइना से इंपोर्ट करके फुलफिल करते हैं। लेकिन हम टॉय क्षेत्र में आजकल मेहनत कर रहे हैं और हमने क्या किया है, पिछले तीन सालों में सरकार ने संसद में बताया है, पार्लियामेंट में बताया है कि पिछले तीन सालों में जो हमारे रिक्रिएशनल टॉयज होते हैं, खेलने के लिए जो टॉयज होते हैं, उनका इंपोर्ट हमने 54% घटा दिया है। और जो हमारे महंगे टॉयज होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक टॉयज होते हैं, वीडियो गेम होते हैं, उसका इंपोर्ट हमने लगभग 20% गिर गया है। तो हमारे कदम सही तरीके तरफ है। तो ये डेटा पॉइंट्स हैं, इसमें हमारे पास बहुत बड़ी आर्थिक मौका है अपने आप को असर्ट करने का, उस अपॉर्चुनिटी को दोनों हाथों से पकड़कर उसको ग्रैब करके उसका लाभ उठाने का। अब जब मैं आगे बढ़ूं तो खिलौने सिर्फ भारत में कोई नए तो नहीं है खिलौने।
पाँच हजार पुरा, साल पुरानी जो भारतीय सभ्यता है, हड़प्पा संस्कृति, वहाँ चिड़िया के खिलौने, बंदर के खिलौने, ये सब पाए गए हैं। तो उसका एक कल्चरल सिग्निफिकेंस है। खिलौनों का भारत में सिर्फ एक आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक सिग्निफिकेंस भी है, जिसके जरिए हम अपने बच्चों को कहानियाँ बताते हैं। रामायण और महाभारत के किस्से सुनाए जाते हैं खिलौनों का इस्तेमाल करके, गुड्डा गुड़िया का इस्तेमाल करके, कठपुतलियों का इस्तेमाल करके। तो उसका एक सामाजिक है अर्थ है, एक आर्थिक अर्थ है और एक सांस्कृतिक अर्थ भी है हमारे पास। और भारत में कई तरीके के खिलौने पाए जाते हैं, इंडस वैली सिविलाइजेशन में पाए जाते हैं कई तरीके के। हमारे पास खिलौने बनाने की एक रिच लेगेसी है, पहले से खिलौने बनते आ रहे हैं, खेल करते आ रहे हैं। चौसर, बहुत पुराना, महाभारत में चौसर की बाजी लगी थी, लगी थी कि नहीं लगी थी, जिसकी वजह से पूरी महाभारत हो गई। उसके अलावा हमारे पास सस्टेनेबल टॉय, मट्टी के खिलौने भी तो पाए जाते हैं भारत में। उसके अलावा हमारे पास क्षेत्रीय खिलौने भी हैं, हर राज्य के अलग-अलग खिलौने होते हैं। और आजकल हम मॉडर्न टॉयज का भी इस्तेमाल कर रहे हैं, इलेक्ट्रिक टॉयज, प्लास्टिक टॉयज, सबका इस्तेमाल करते हैं हम लोग। आगे हम बढ़ें तो भारत में जो मार्केट शेयर है उसमें कई तरीके के टॉय होते हैं। एक होते हैं जो लड़का लड़की दोनों के लिए होते हैं, तो वो डोमिनेट करते हैं भारत में मार्केट शेयर। फिर सिर्फ लड़कों के लिए टॉयज बनाए जा रहे हैं, वो सेकंड है। और सिर्फ लड़कियों के लिए टॉय बनाए जा रहे हैं, वो थर्ड है। तो सबसे ज्यादा मार्केट शेयर किसका है? यूनिसेक्स टॉयज का, उसके बाद बॉयज के लिए, उसके बाद गर्ल्स के लिए। आगे अगर हम बढ़ें तो टॉयज कितने तरीके होते हैं? बहुत महँगे toys, electric toys, games and puzzle, construction और बिल्डिंग वाले टॉयज जिसमें हम एक के ऊपर एक सामान लगाते हैं, गुड्डा गुड़िया, राइड ऑन जिसके ऊपर बच्चे चढ़कर खेलते हैं, ठीक है, साइकिल, वॉकर, ये सारी चीजें। स्पोर्ट्स और आउटडोर प्ले टॉयज, प्लास्टिक के बैट, ये सारी चीजें। फिर इन्फेंट और प्री स्कूल टॉयज, जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं उनके लिए खिलौने। फिर एक्टिविटी टॉयज और अदर टॉयज, ये सारे तरीके के टॉयज हैं। अब हमें टॉयज मिलते कहाँ हैं भारत में? हमें इसके स्पेशलिटी स्टोर्स आते हैं जो सिर्फ क्या बेचते हैं, खिलौने बेचते हैं। फिर हम आप, हम सुपरमार्केट में जाकर खिलौने खरीद सकते हैं, बिग बाजार में, जियो मार्ट में, इन सब जगह जाकर खिलौने खरीद सकते हैं, ऑनलाइन खरीद सकते हैं और दूसरी जगह भी खरीद सकते हैं। जब हम मैन्युफैक्चरिंग की बात कर रहे हैं तो ये स्टेट्स जो हैं ये सबसे आगे हैं टॉय मैन्युफैक्चरिंग में, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, कर्नाटका, गुजरात, दिल्ली और बाकी सबसे ज्यादा। अब एक इंपॉर्टेंट बात इसमें आपको समझनी है, जो भारत में खिलौना उत्पादन है उसको डोमिनेट कौन करता है? कोई बड़ी इंडस्ट्री डोमिनेट नहीं करती है। सबसे ज्यादा खिलौना उत्पादन एमएसएमई क्षेत्र करता है।
सूक्ष्म, छोटे और मझौले जो उत्पादन करता है वो सबसे ज्यादा खिलौना उत्पादन में इन्वॉल्व है भारत को लेके। अगर हम एक डेटा पॉइंट देखें तो अगर हम 2021 का डेटा देखें तो भारत का जो मार्केट शेयर है खिलौना के क्षेत्र में वो सिर्फ 1.35 बिलियन डॉलर है। 7 ट्रिलियन डॉलर्स का मार्केट है, हमारा 0.5% मार्केट शेयर है। और जो प्रोजेक्ट किया गया है कि भारत का जो खिलौना क्षेत्र है वो लगातार बढ़ेगा और 2027 तक हमारी मार्केट शेयर 2.73 बिलियन डॉलर पहुंच जाएगी। यह प्रोजेक्ट किया गया है कि लगातार 2022 से लेके 2027 तक लगातार, आज हम क्या हैं 1.35, हम पहुंच जाएंगे 2.73, ये प्रोजेक्ट किया गया है। लगातार हमारा टॉय मार्केट शेयर बढ़ेगा। लेकिन अगर आज की हम बात करें, अगर हम आज की बात करें तो अगर हम आज की बात करें तो 1.35 2020 में था, आज क्या है 1.35 है। फिर कंसिस्टेंट ग्रोथ है। कंसिस्टेंट ग्रोथ क्या है? जो प्रोजेक्टेड है, जो कहा गया है कि भारत लगातार 2027 तक टॉय मैन्युफैक्चरिंग में एनुअल कंपाउंडेड ग्रोथ रेट कितना होगा, हर साल कितने प्रतिशत से हमारा टॉय सेक्टर बढ़ेगा, 12.6% प्रोजेक्ट किया गया है 2027 तक। यहां 12.2 दिया है 2026 तक, ठीक है। उसके बाद लार्ज एमएसएमई प्रेजेंस है, ये आपको मैं बता चुका हूं, छोटे मझोले और सूक्ष्म जो उत्पादन करता है वो सबसे ज्यादा खिलौना बनाते हैं। हम बहुत ज्यादा इंपोर्ट करते हैं, क्यों? तीन चौथाई खिलौनों की मांग जो भारत की है वो चाइना से पूर्ण हो रही है और हमारा जो शेयर है वर्ल्ड टॉय सेक्टर में वो सिर्फ 0.5% है। तो हमारे पास बहुत स्कोप है इसमें आगे जाने का, क्योंकि 7 ट्रिलियन डॉलर का मार्केट है। अब अगर हम आगे बढ़ें, ठीक है, तो हमारे पास टॉय सेक्टर हमें क्या ऑफर कर रहा है? हमको टॉय सेक्टर आर्थिक अपॉर्चुनिटी ऑफर कर रहा है और साथ ही साथ सामाजिक अपॉर्चुनिटी भी ऑफर कर रहा है। इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी भी है और आर्थिक अपॉर्चुनिटी भी है। अब इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी का क्या मतलब है मेरा? देखिए, भारत एक बहुत युवा देश है, तो हमारे पास कंज्यूमर है, डिमांड है, तो डिमांड को सेटिस्फाई करना है, हमें इंपोर्ट नहीं करना है, हमें आत्मनिर्भर बनना है। तो पहली इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी क्या है? हमारे पास कंज्यूमर है, उसको हमें सप्लाई करना है। दूसरा क्या है? जैसे जैसे लोग मिडिल क्लास का हिस्सा बनेंगे वैसे वैसे खिलौनों की डिमांड बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी? इंक्रीजिंग डिमांड एक इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी है। फिर इस क्षेत्र में लोगों को हम रोजगार दे सकते हैं।
जैसे जैसे डिमांड बढ़ेगी सप्लाई बढ़ानी पड़ेगी, तो सप्लाई जब बढ़ेगी तो हमें एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी मिलेगी कि नहीं मिलेगी? इस क्षेत्र में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी मिलेगी। और खास तर ज्यादातर टॉय मैन्युफैक्चरिंग में भारत में महिलाएँ टॉय मैन्युफैक्चरिंग करती है, तो जेंडर इशू भी एक इसमें आ जाता है, ठीक है। दूसरा क्या है, मैन्युफैक्चरिंग हब्स बना सकते हैं हम टीयर टू सिटीज में और टीयर थ्री सिटीज में, तो मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ने का एक मौका मिलेगा। इसके अलावा ई कॉमर्स को बढ़ने का मौका मिलेगा। जैसे जैसे हम ज्यादा से ज्यादा खिलौने उत्पादन करेंगे, क्वालिटी खिलौने बनाएँगे, तो हमारा ई कॉमर्स और बढ़ेगा टॉय क्षेत्र में। इसके अलावा क्या बढ़ेगा, हमारा एक्सपोर्ट पोटेंशियल बढ़ेगा, हमारी एक्सपोर्ट अर्निंग बढ़ेगी, क्योंकि डिमांड सेवन ट्रिलियन डॉलर मार्केट है। और हमारा क्या होगा, हमारा इंपोर्ट घटेगा, तो हमारा उसमें भी फायदा होगा। अब इसके अलावा ये तो हो गई हमारी आर्थिक अपॉर्चुनिटीज। सोशल अपॉर्चुनिटीज क्या है? जब हम खिलौनों की बात करते हैं तो खिलौने हमें एक मौका देते हैं खिलौनों के जरिए अपने बच्चों को एजुकेट करने का। तो खिलौने एजुकेशन में काम आएँगे, खिलौने एक बहुत अच्छा वैल्यू सिस्टम देने के काम आएँगे। जो गुड्डा गुड़िया का खेल होता है उसमें अगर आप जेंडर रोल को रिवर्स कर दोगे तो आपको अपने लड़कों को, जो लड़के हैं हमारे, मैं, आप सभी, हम लोग जेंडर सेंसिटिव बना सकते हैं खिलौनों का इस्तेमाल कर कर अपने बच्चों को। तो सोशल अपॉर्चुनिटी है। उसके अलावा क्या है, हमारी एक सांस्कृतिक इतिहास है, उस सांस्कृतिक इतिहास को समझाने के लिए भी तो खिलौनों का इस्तेमाल किया जा सकता है। तो ना कि सिर्फ इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहा है toy sector, but social opportunity, सामाजिक मौका भी दे रहा है खिलौनों के जरिए। हमारे जो बच्चे हैं उनको हम शिक्षित कर पाएं, एक अच्छा वैल्यू सिस्टम दे पाएं, कल्चरल सिग्निफिकेंस समझ पाएं हम भारत देश का। दोनों चीजें, एक्सपोर्ट कम होगा, इंपोर्ट, एक्सपोर्ट बढ़ेगा, इंपोर्ट घटेगा, एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा, ठीक है, डिमांड है, कंज्यूमर बेस है, ये सारी चीजें हैं हमारे पास। आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते समय पहले एक बार फिर से आपको रिमाइंड करा दूँ मैं, फाउंडेशन कोर्स चार्ज हमने लॉन्च किया है। 22 अगस्त से इसकी क्लासेस होंगी, 8 बजे सुबह इसकी क्लासेस चलेंगी। ये कोर्स इतने का है। अगर आप इस कोर्स को कम दाम पे 17,500 में खरीदना चाहते हैं तो आप कोड इस्तेमाल कर सकते हैं केपी लाइव। इसका इस्तेमाल करके आप इस फाउंडेशन बैच को खरीद सकते हैं। प्री कम मेंस है, बेसिक से पढ़ाया जाएगा, सारी चीजें पढ़ाई जाएँगी, इसका आप इस्तेमाल कर सकते हो। आगे अगर हम बढ़ें, ठीक है, तो आगे है चैलेंज क्या है भाई, समस्या क्या है भाई? समस्या है तभी तो पॉइंट जीरो फाइव परसेंट जो मार्केट है टॉयज का वही हमारे हाथ में है। समस्या क्या है भाई? मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज कम है। मैंने आपको बताया ज्यादातर जो खिलौने के क्षेत्र में उत्पादन होता है वो एमएसएमई करती है। और कितनी एमएसएमई है? लगभग 9000 एमएसएमई हैं जो खिलौना उत्पादन में जुटी हुई हैं। तो हमें अपना मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज को बढ़ाना है। फिर इकोनॉमी ऑफ स्केल्स है, क्योंकि एमएसएमई सेक्टर खिलौने बना रहा है तो वो लार्ज स्केल प्रोडक्शन नहीं कर पा रहा है, तो इकोनॉमिक ऑफ स्केल्स का प्रॉब्लम है, हम कम छोटे स्तर पे खिलौनों की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। फिर एब्सेंस ऑफ स्किल्ड लेबर, देखो भाई कौशल की कमी तो हमारे देश में हर क्षेत्र में है, तो यहां भी है। इसके अलावा फ्रैगमेंटेड मार्केट है, क्योंकि एमएसएमई डोमिनेट कर रहा है तो बटा हुआ बाजार है। हाँ, मैंने आपको बताया महाराष्ट्र, तमिलनाडु, इन्हीं कुछ क्षेत्र, इन्हीं कुछ स्टेट्स में सबसे ज्यादा खिलौना उत्पादन होता है, तो फ्रैगमेंटेड बाजार है। इसके अलावा क्या है, टेक्नोलॉजी चैलेंज है। आजकल बहुत टेक्नोलॉजिकल सैवी खिलौने आते हैं, तो हमारे पास वो टेक्नोलॉजी नहीं है, ना उत्पादन के लिए ना नए नए तरीके के खिलौने बनाने के लिए, तो ये चैलेंज है। अब हम इसमें कर क्या सकते हैं? ऑब्वियसली हमें कुछ करना है तो हम कर क्या सकते हैं? हम कर सकते हैं, हम मैन्युफैक्चरिंग कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ा सकते हैं अपने देश में। सरकार मैन्युफैक्चरिंग टॉय क्षेत्र में बढ़ाने के लिए इंसेंटिवाइज कर सकती है। हम कौश-, कौशल विकास पे काम करें, हम रिसर्च एंड डेवलपमेंट पे काम करें जिससे हमारा टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन हो, ताकि जो डिमांड और सप्लाई का गैप है जो हम इंपोर्ट से मीट कर रहे हैं वो हम एड्रेस कर पाएं। फिर हम खिलौने के क्षेत्र में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस लाएं ताकि खिलौना उत्पादन को आसानी से करा जा सके। हम दूसरे देशों के साथ, दूसरे कंपनियों के साथ कोलैबोरेशन कर सकते हैं, टेक्निकल एक्सपर्टीज पा सकते हैं, तो टेक्निकल कोलैबोरेशन बात कर सकते हैं। उसके अलावा अगर हम ये सब करेंगे तो हम एक प्लेफुल, क्रिएटिव और इनोवेटिव अर्थव्यवस्था को बढ़ावा दे सकते हैं। इसके अलावा हम देश में टॉय टेस्टिंग सेंटर्स खोलने चाहिए, टॉय सर्टिफिकेशन सेंटर्स। सर्टिफिकेशन क्या जरूरत है, टेस्टिंग क्या जरूरत है भैया? बच्चों के लिए आप खिलौना बना रहे हो तो बच्चों को कोई हानि नहीं होनी चाहिए, कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, तो उसके लिए ये इंपॉर्टेंट है टेस्टिंग और सर्टिफिकेशन। अब भारत सरकार क्या कर रही है? भारत सरकार फोकस कर रही है मेड इन इंडिया टॉयज पे, आत्मनिर्भर भारत। तो भारत में टॉयज बने, क्वालिटी मॉनिटर हो, इंपोर्ट्स को कम किया जाए, जो सब स्टैंडर्ड्स इंपोर्ट हो रहे हैं, जो खराब टॉयज हैं उनका इंपोर्ट्स को हम कर्ब करें। इंडिजिनस टॉय क्लस्टर्स बनाएं, एक जगह हम बनाएं क्लस्टर्स, जैसे हम लोग प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए क्लस्टर्स बढ़ा रहे हैं बाकी चीजों में, वैसे टॉय क्लस्टर भी बढ़ाएं, भारत में उसका उत्पादन हो। हम डिजाइनिंग पे ध्यान दें, ठीक है, इंडियन वैल्यूज के हिसाब से, कल्चर के हिसाब से, हिस्ट्री के हिसाब से हम खिलौने बनाएं। उसके बाद टॉयज को कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है लर्निंग की तरीके से, उस पर हम ज्यादा ध्यान दें। ये सरकार सब कर रही है। तो सरकार क्या कर रही है? सरकार ने इंडिजिनस टॉय क्लस्टर्स बनाए हैं। सरकार ने 2020 में एक national toy action plan launch किया है। वोकल फॉर लोकल की बात कर रहे हैं, प्रधानमंत्री बोलते हैं वोकल फॉर लोकल, उसकी बात हो रही है। make in india के अंदर टॉय मैन्युफैक्चरिंग की बात हो रही है। Product specific industrial cluster development programme launch किया गया है toy industry के लिए। फिर वर्चुअल टॉय फेयर कराया गया है, जैसे एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट के लिए कराया गया था, यहां भी कराया गया है। Toy identified as one of the key sector under Atmanirbhar Bharat Abhiyan. Atmanirbhar Bharat Abhiyan के अंदर खिलौने का क्षेत्र एक इंपॉर्टेंट क्षेत्र माना गया। उसके अलावा टॉय टॉय टॉयकाथॉन भी करा गया है 2021 में, ताकि इनोवेशन हो सके टॉय क्षेत्र में। इसके अलावा मैंने जैसे आपको बताया कि एमएसएमई क्षेत्र सबसे ज्यादा प्रिडोमिनेंट है, तो मिनिस्ट्री ऑफ एमएसएमई ने अस्पायर योजना के अंतर्गत टॉय क्षेत्र को बढ़ावा देने की बात करी है अस्पायर योजना के अंदर। उसके बाद MSc CDP plan, micro small enterprise cluster development programme, फिर स्फूर्ति योजना के अंदर भी बात करी गई है टॉय डेवलपमेंट की। उसके अलावा प्रधानमंत्री एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम के अंदर भी टॉय सेक्टर को लाया गया है और credit linked subsidy, credit linked capital subsidy and technology upgradation scheme भी लॉन्च किया गया है। इसके अलावा PLI, production linked incentive schemes को भी टॉय सेक्टर के लिए लागू किया जा रहा है। ये सारे कदम उठा रहे हैं और इन कदमों की वजह से ही हमारा जो टॉय इंपोर्ट है, जो खिलौनों का आयात है, रिक्रिएशनल टॉयज में पिछले तीन साल से चौवन परसेंट कम हुआ है और प्लेफुल टॉयज में बीस परसेंट लगभग हमारा इंपोर्ट कम हुआ है। और अगर ये कदम हम उठाते रहे और इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज, जो आर्थिक मौके हैं, जो सामाजिक मौके हैं, उनको हमने वेस्ट नहीं जाने दिया, मैन्युफैक्चरिंग को हमने सपोर्ट किया, स्किलिंग को हमने सपोर्ट किया, रिसर्च एंड डेवलपमेंट को हमने सपोर्ट किया, तो खिलौनों के क्षेत्र में भारत को एक वर्ल्ड लीडर बनने से कोई नहीं रोक सकता।
ओके, अब रेगुलेशन की आखिरी में बात कर लेते हैं। भारत में जो टॉय रेगुलेशन है, टेस्टिंग और सर्टिफिकेशन की बात करी मैंने, तो प्राइमरी किसका काम है? Primary regulation of toy industry is toy control order सरकार का है, उसके जरिए होता है। इसके अंदर all toys and material are designed and intended for use to play in play by children below 14 साल, 14 साल से कम जो उम्र के बच्चे हैं उनके लिए होता है, और सबको अपने टॉयज को बीआईएस सर्टिफिकेशन चाहिए होता है। अगर बीआईएस सर्टिफिकेशन नहीं है तो आप खिलौना बाजार में नहीं बेच सकते। ये क्यों है? क्योंकि ताकि खराब क्वालिटी के खतरनाक टॉयज ना बिचें जो हमारे बच्चों को नुकसान पहुंचाएं। ठीक है, तो ये है पूरा आपका टॉय सेक्टर के बारे में था, आज मैंने समझा दिया। आखिरी में आपको एक बार फिर से याद दिला दूं, Foundation Batch 4 हमने लॉन्च कर दिया है। 22 अगस्त से इसकी क्लासेस होंगी और सुबह 8 बजे इसकी क्लासेस होंगी। ये कोर्स इतने का आज के समय है 20,499 का। इस कोर्स को आप केपी लाइव कोड इस्तेमाल करके 17,499 में खरीद सकते हैं। यूपीएससी Prelims और मेंस, इसमें कोई सेग्रीगेशन नहीं होगा, आपको दोनों का सिलेबस साथ में पढ़ाया जाएगा ताकि आपकी पढ़ाई Prelims और मेंस दोनों के लिए बराबर तरीके से आप प्रिपेयर्ड हो। इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें दी जाएंगी, जैसे कि आपको 900 से घ-, 900 घंटे से ज़्यादा की क्लासेस होंगी, मेंटरशिप सेशन होगा, ज्ञानवाणी सेशन होगा, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस कराई जाएगी, वीकली रिवीजन क्विज होगा, एमसीक्यू बेस्ड लर्निंग कराई जाएगी। ओके, और Prelims के पहले आपको एक क्रैश कोर्स भी दिया जाएगा ताकि अपना स्कोर बूस्ट कर सकें। ये सारी चीज़ें आपको 17,499 मिलेगी अगर आप केपी लाइव कोड यूज़ करते हैं। इसी के साथ आज का जो टॉपिक था वो यहीं तक था। मेरी आशा है आपको टॉय सेक्टर क्षेत्र समझ में आया होगा। और अगर आप मुझे सोशल मीडिया पे फॉलो करना चाहते हैं, ये सारे लिंक हैं ट्विटर, इंस्टाग्राम और टेलीग्राम के, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ धन्यवाद। Thank you very much, bye bye and take care.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।